तो My Hero Gate में Season 7 का end होता है मांगा के 399 चेप्टर्स पे एंड इसकी मांगा में टोटल 430 चेप्टर्स हैं वैसे तो 432 हैं बट लास्ट के दो इतने जादा इंपोर्टेंट नहीं है क्यूंकि उनमें वस हमें सारे क्रेक्टर्स की बैक स्टोरी और उनका डेप्लमेंट दिखाए जाता है कि कैसे उन्होंने यूए हाई स्कूल जोइन किया था और एक साथ कैसे ट्रेनिंग करते थे कई सारे उन्होंने साथ में लड़ाई लड़ी वगेरा वगेरा तो इसलिए उन लास्ट के दो चेप्टर्स को हम साइड कर देते हैं तो बेसिकली इसके अब 30 या 31 चेप्टर्स बागी रह गए हैं तो इसकी मांगा भी एंड हो चुकी है और इसका लास्ट सीजन भी नेक्स्ट येर आएगा जिसमें अभी काफी जादा टाइम है जो कि तुम्हें भी पता है तो इसलिए मैं इस वीडियो से एक सिरीज स्टार्ट कर रहा हूँ जिसमें मैं MHA के बचे हुए 30 चेप्टर्स को एक्स्प्लेन करूँगा तो बात हैं बहुत हो चुकी के लास्ट एपिजोड में हमने देखा था कि All Might अपने आर्मर फॉम में One for All से फाइट कर रहा था जिसमें All for One All Might पर थोड़ा भारी पढ़ने लगा था तो इसलिए All Might भी अपने सूट की फुल पावर को एक्टिबेट कर देता है जिसमें हमें पता चलता है कि All Might ने इस सूट को Midoriya की क्लास के स्टुडेंट्स की क्वर्क से इंस्पायर होकर बनाया है जिसके बाद All Might को दिखा जाता है जो All for One पर अटेक करने का एक प्लान मनाता है वो भी अपनी बिना पूरी तागत लगा है और All Might पर काफी बड़ा अटेक करकर वहां से निकल जाता है बट All Might भी उस अटेक को डॉज करके उसके पीछा आने लगता है और One for All फिर बोलता है कि कहां गई वो तुमारे फेस की स्माइल अब तुम में वो बात नहीं रही और All Might अपने आपको देखो तुम एक बुड़े बुड़े हो चुके हो और फिर हमें बताए जाता है कि इस फाइट को ऑनलाइन और टीवी पर ब्रोड़कास्ट किया रहा है देन तभी All For One All Might पर एक जोड़तार अटेक करता है और बोलता है कि तुम्हारी रोसनी बहुत जल्द बुझने वाली है लेकिन All Might अपने टेंटिकल से उसे पकड़ लेता है और कहता है ओ बड़ी तुम अभी समझा नहीं मैं भले ही चले जाओं लेकिन मेरी रोसनी हमेशा रहने वाली है क्योंकि मेरे बात कोई और आएगा जो मेरी जगा लेगा जो पीस ओफ साइन बनेगा एंड हमें दुसरा सीन दिखा जाता है जिसमें हमें एक कुनेटा नाम का विलन दिखा जाता है जिसने ओयोमा और फेट गम को पकड़ रखा था उनेटा एक सीरियल किलर था जिसकी कुर्के पेड़ पोदे हुगा ना लेकिन यूमन्स के अंदर से देन वो ओयोमा से कहता है कि तुम एक कमजोर गदार हो जो एक बेल्ट की बिना अपनी कुर्क को साई से यूस तक नहीं कर सकता और फिर वही ओयोमा अपने फ्लेस बेक में जाकर अपनी फैमिली के बारे में सोंचता है और वहां से मोटिवेट होकर आता है और एक बोलिवोट के हीरो की तरह एक पंचलाइन मारता है कि तुमने मुझे एक गदार कहेकर मुझे मेरे सारे पापो की याद दिला दी और ये चीज तुमने बहुत जादा गलत की और ये कहकर ओयोमा एक काफी बड़ा अटेक करता है और बेल्ट ना होनी की विए से उसका लाइटनिंग अटेक डिफरेंट डिरेक्शन में जाने लगता है बट वहाँ एंट्री होती है इन्विजिवल गल की जो उस लाइटनिंग अटेक को उस विलन पर रिफलेक्ट कर देती है और यहां हमें फाइनली इन्विजिवल गल को पूरा रिवील कर दिया जाता है हाँ पूरा का पूरा दूसरी तरफ All Might भी अपने Hercules जो इसके सूट का सिस्टम है जैसे Iron Man का Jarvis है वैसे इसके सिस्टम का नाम Hercules है उसे कमांड देकर One for All पर एक काफी बड़ा अटेक करवाता है और फिर से हमें IOMA और Invisible Girl को दिखाए जाता है बड इंजन ओवर हीट और बेटरी जादा ना होनी की वज़े से लेजर हलकी होने लगती है और One for All उस गड़े से भाहर आने लगता है लेकिन All Might इयरफोन जेक की कवर की उसकर के उसको दुबारा अंदर कर देता है और कहता है यार ये लोग कितना जादा बोलता है फाइट की विज में बहले ही मुझे तुमारे उस पन से चोट लगी हो बहले ही मेरा आर्मर आदा तूट चुका हो लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि मैं हाड़ चुका हूँ बढ़ अचानक ओल फॉर वन रुक जाता है और वहां एंट्री होती है हमारे हीरो किलर स्टैन की तो इस वीडियो को फिलाल के लिए इतने ही रखते हैं और वैसे मैंने इस वीडियो में दो ही चैप्टर को कवर किया है बढ़ अगर तुम लोग का इस वीडियो में मुझे सही रिस्पॉंस मिला तो मैं भी मैं अगली वीडियो में जादा चैप्टर को कवर करूँ तो मेरी एक्स्प्लेइने सें तुम्हें थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर गए कमेंट्स में ज़रूर बताना एंड मैंने ये फर्स्ट टाइम मांगा एक्स्प्लेइन वीडियो बनाई है तो अगर मैंने कोई गलती की हो या मुझे अगली बार कुछ चेंज करना हो तो वो भी मुझे ज़रूर बताना और इन्वीजिवल करल के रिवील मतलब उसके फेस रिवील होने की खुशी में चैनल को सबस्क्राइब भी कर लेना